नमस्कार, BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। भारतीय क्रिकेट टीम के भूतपूर्व कप्तान और महान खिलाड़ी मंसूर अली खान पटौदी अपनी कलात्मक बल्लेबाजी से अधिक कप्तानी के कारण क्रिकेट जगत में अमिट छाप छोड़ने वाले मंसूर अली खान पटौदी ने भारतीय क्रिकेट में नेतृत्व कौशल की नई मिसाल और नए आयाम जोड़े थे। आज ही के दिन 1941 में उनका जन्म हुआ था।
मंसूर अली खान पटौदी 5 जनवरी 1941 को भोपाल में जन्मे थे। उनकी मृत्यु 22 सितंबर 2011 को हुई। टाइगर निकनेम वाले पटौदी एक भारतीय क्रिकेटर और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान थे। उन्नीस सौ बावन से 1971 तक वे पटौदी के नवाब रहे। 1971 में भारतीय संविधान में संशोधन के बाद यह स्टेट भारत सरकार में मिला लिया गया और उनके टाइटल नवाब का भी अंत हो गया। नवाब पटौदी को भारत के सबसे बेहतरीन कप्तान के तौर पर जाना जाता है। मंसूर अली खान के पिता इफ्तिखार अली खान एक जाने माने क्रिकेटर थे। उनकी शिक्षा अलीगढ़ के मिंटो सर्कल में हुई। उनके आगे की शिक्षा देहरादून के वेलम बॉयज स्कूल में हुई। उन्होंने हर्टफोर्डशायर के लॉकर्स पार्क प्रेप स्कूल और विंचेस्टर स्कूल में भी अध्ययन किया। मंसूर अली खान ने अरेबिक और फ्रेंच ऑक्सफोर्ड के बेलियोल कॉलेज में पढ़ाई की। मंसूर अली खान या पटौदी जूनियर सीधे हाथ के बल्लेबाज और सीधे हाथ के गेंदबाज थे। विंचेस्टर में स्कूल के छात्र खान ने अपने बल्लेबाजी की जौहर दिखाना शुरू कर दिए थे। वे स्कूल की क्रिकेट टीम के कप्तान थे। उन्होंने पब्लिक स्कूल रैकेट्स चैंपियनशिप भी जीती। उन्नीस सौ बासठ में Nawab Pataudi Indian cricketer of the year रहे। उन्नीस सौ अड़सठ में वे Wisden cricketer of the year बने। नवाब पटौदी ने उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी ऑटोबायोग्राफी टाइगर्स टेल प्रकाशित की। वे 1974 से 75 में भारतीय टीम के मैनेजर रहे। 2007 में मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब ने भारत और इंग्लैंड के बीच पटौदी ट्रॉफी का आयोजन किया, जो उनके पिता इफ्तिखार अली खान पटौदी के सम्मान में आयोजित की गई थी।
बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेस कही जाने वाली दीपिका पादुकोण का आज जन्मदिन है। दीपिका का जन्म 5 जनवरी 1986 को डेनमार्क के कोपेनहेगन में हुआ। उन्होंने बेंगलुरु के माउंट कार्मल कॉलेज से पढ़ाई की है। दीपिका फिल्मों में आने से पहले मॉडलिंग करती थी। सर 17 साल की उम्र में उन्होंने एक ब्रांड के लिए रैंप वॉक किया था।
2004 में एक साबुन के विज्ञापन से उन्हें लोकप्रियता मिली। आज दीपिका अपनी फिल्मों से करोड़ों की कमाई करती है, साथ ही वे बॉलीवुड की सबसे महंगी एक्ट्रेस भी है। दीपिका रणवीर के साथ प्रभा देवी के ब्यूमोंट टावर्स में रहती है। ये घर अंदर से बेहद लग्जरी दिखाई देता है। दीपिका ने अपनी जिंदगी के कई शानदार पलों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर पोस्ट की है, जो कि इसी घर की है। पिछले साल लगे लॉकडाउन के बाद दीपिका और रणवीर ने अपना अधिकतर समय घर के अंदर ही रहकर अपने पसंदीदा शोज और मूवीज देखकर बिताया। दीपिका पादुकोण को बॉलीवुड में एंट्री लिए करीब 14 साल हो गए। दीपिका बॉलीवुड के उस मोड़ पर खड़ी है जहां उन्हें किसी पहचान की जरूरत नहीं।
दीपिका ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत शाहरुख खान की फ़िल्म ओम शांति ओम से की थी। उनका जन्म कोपेनहेगन, डेनमार्क में हुआ था। उनके पिता का नाम प्रकाश पादुकोण है, जो कि मशहूर बैडमिंटन खिलाड़ी रहे हैं। उनकी माँ का नाम उज्ज्वला है। उनकी एक छोटी बहन भी है, जिनका नाम अनीशा है। उनकी शुरुआती पढ़ाई बैंगलोर के सोफिया हाई स्कूल से हुई है। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने माउंट कैरमल कॉलेज से पूरी की। समाजशास्त्र में बीए की डिग्री के लिए उनका दाखिला Indira Gandhi national open university में हुआ था, लेकिन मॉडलिंग में करियर बनाने के चलते उन्होंने इसे छोड़ दिया।
चित्रेकर रामचंद्रन न केवल संगीत निर्देशन की प्रतिभा से परिपूर्ण थी, अपितु उन्होंने अपनी गायकी, फ़िल्म निर्माण, निर्देशन और अभिनय से भी सिने प्रेमियों को अपना दीवाना बनाए रखा। आज ही के दिन उन्नीस सौ बयासी में उनका निधन हुआ था।
सी रामचंद्र का जन्म 12 जनवरी सन 1918 में महाराष्ट्र के अहमदनगर ज़िले के एक छोटे से गाँव पुंतबा में हुआ था। बाल्यकाल से ही उनका रुझान संगीत की ओर रहा था। हिंदी फ़िल्म संगीत को सुरों से नहलाने वाले संगीतकार सी रामचंद्र के नाम से उनके तमिल भाषी होने का अनुमान लगाया जाता है, किंतु वे तमिल भाषी नहीं थे। वे पुणे के पास एक गाँव के मराठी देशरत ब्राह्मण थे। हालाँकि यह बात उल्लेखनीय है कि उन्हें सबसे पहले एक तमिल फ़िल्म में ही संगीत देने का मौका मिला था। संक्रांति से दो दिन पहले जन्म लेने वाले श्री रामचंद्र को असल में कृष्ण की तरह दो माताएँ मिली थी। जन्म देने वाली माँ के हिस्से का प्यार उन्होंने सौतेली माँ से पाया था। उनके पिता रेलवे में सरकारी कर्मचारी थे। दिन रात रेल के इंजनों की कर्कश आवाज़ सुनकर भी रामचंद्र संगीतकार बने। घर में भी संगीत के नाम पर केवल संस्कृत के श्लोक ही गूंजते थे। श्री रामचंद्र ने अपने सीने करियर की शुरुआत बतौर अभिनेता यूबी राव की फ़िल्म नागनंद से की। इस बीच सी रामचंद्र को मिनरवा मूवी टोन की निर्मित कुछ फ़िल्मों में भी अभिनय करने का मौका मिला। इसी समय उनकी मुलाकात महान निर्माता निर्देशक सोहराब मोदी से हुई। सोहराब मोदी ने सी रामचंद्र को सलाह दी कि यदि वह अभिनय के बजाय संगीत की ओर ध्यान दी तो फ़िल्म इंडस्ट्री में सफल कामयाब हो सकते हैं। इसके बाद सी रामचंद्र मिनरवा मूवी टोन के संगीतकार बिंदु खान और हबीब खान के ग्रुप में शामिल हो गए। अब वे ग्रुप में बतौर हारमोनियम वादक काम करने लगे थे। बतौर संगीतकार सी रामचंद्र को सबसे पहले एक तमिल फ़िल्म में काम करने का मौका मिला।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फ़िलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।